Hlw friends, आज की वीडियो में हम देखेंगे आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन परिचय। ठीक है, एकदम आसानी से आपको बताएंगे और बात करें यार तो एग्जाम के लिए भी आपका इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसानी से देखेंगे। ठीक है, कैसे आप बना बना के जीवन परिचय को लिख सकते हो वो भी आपको बताएंगे। ठीक है, एकदम आसानी से आप एग्जाम में लिख सकते हो, पूरे पूरे नंबर आपको मिलेंगे। ठीक है, तो यार प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना, बहुत ही आसानी से आपको आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन परिचय लिखना बताएंगे। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। तो देखो, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, सबसे पहले जीवन परिचय लिखने की ट्रिक यही होती है, आपको केवल इतना याद कर लेना है बस, और सब कुछ बना के लिखना है। क्या बस इतना, इस ब्रैकेट में जितना लिखा इतना याद करना है और सब कुछ बना बना के आप लिख के पूरे नंबर पा सकते हो। ठीक है, तो देखो, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का सबसे पहले आपको जन्म पता होना चाहिए कब हुआ था, 1864 ईस्वी में। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था 1864 ईस्वी में, और इनकी मृत्यु मतलब इनका निधन कब हुआ था, 1938 ईस्वी में। ठीक है, और इनका जन्म स्थान मतलब जहां इनका जन्म हुआ था वो कहाँ है, वो है रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम। कहाँ? रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म हुआ था। और इनके पिता का नाम है पंडित राम सहाय द्विवेदी। ठीक है, क्या नाम है? पंडित राम सहाय द्विवेदी। रचना इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इंपॉर्टेंट है, रसज्ञ रंजन, साहित्य शिखर, कालिदास की निरंकुशता, ये इंपॉर्टेंट वो रचनाएं हैं। ठीक है, रसज्ञ रंजन, साहित्य शिखर, कालिदास की निरंकुशता। ठीक है, तो ये बात है, आपको केवल इतना याद कर लेना और बहुत आसानी से आप बना के लिख सकते हो, बस थोड़ा सा समझने की बात है कैसे लिखना है। ठीक है, तो देखो, जन्म कब हुआ 1864, मृत्यु 1938, जन्म स्थान रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम, पिता का नाम पंडित राम सहाय द्विवेदी। तो आपको सिंपल यहाँ पे लिखना है कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ था? रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में। क्या कहोगे? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 ईस्वी में रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। क्या कहोगे? देखो सिंपल, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 ईस्वी में, जन्म स्थान क्या है? रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। और इनके पिता का नाम पंडित राम सहाय द्विवेदी था। ठीक है, बस इतना लिखना है, इनके पिता का नाम पंडित राम सहाय द्विवेदी था। इंपॉर्टेंट भाई, इतना इतना याद कर लेना है और इसी टाइप से एग्जाम में भी लिखना है। ठीक है, इस टाइप से जब लिखोगे तो टीचर को भी इतने में पूरा पता चल जाएगा कि आपको इनके बारे में सब कुछ पता है। थ्योरी वो ज़्यादा नहीं देखेगा, मेन बस इतना देख लेगा। ठीक है, इसी टाइप से लिखना है, नंबर कोई नहीं काट सकता। ठीक है, आप देखो नीचे से हमने लिखा आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 ईस्वी में रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। जो आपको बताया सन 1864 में रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। फिर बताया इनके पिता का नाम पंडित राम सहाय द्विवेदी था और जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में साधारण सिपाही थे। थोड़ा सा ये देखो समझना होगा तभी आप बना के लिख सकते हो। देखो इनके पिता जो पंडित राम सहाय द्विवेदी हैं, आपको बताएं इनके पिता का नाम पंडित राम सहाय द्विवेदी था। और थोड़ा ये भी लिख सकते हो, देखो इनके पिता जो थे ईस्ट इंडिया कंपनी, आपने ईस्ट इंडिया कंपनी सुना होगा जो अंग्रेजों का शासन था, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी में सेना के साधारण सिपाही थे, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में एक सिपाही थे, ठीक है। सिंपल लिखा, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1864 ईस्वी में रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। इनके पिता पंडित राम सहाय द्विवेदी जो थे ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में साधारण सिपाही थे, ठीक है। एक बार अच्छे से समझ लो, फिर खुद से अपनी भाषा में लिखना है, ठीक है। आप देखो आगे, आप देखो द्विवेदी जी की जो घर की स्थिति थी वो ज़्यादा अच्छी नहीं थी, तो लिखा गया द्विवेदी जी ने घर, द्विवेदी जी के यहाँ पे क्या लिख लेना, द्विवेदी जी के घर की आर्थिक स्थिति अच्छी ना होने के कारण स्कूली शिक्षा समाप्त करके रेलवे में नौकरी कर ली इन्होंने, ठीक है। जो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे इनकी घर की मतलब आर्थिक स्थिति या कह सकते हो पैसों की कमी थी, जिसके कारण इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा छोड़ दी और रेलवे में नौकरी कर ली। देखो कहा गया द्विवेदी जी के घर की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने के कारण स्कूली शिक्षा इन्होंने समाप्त कर दी और रेलवे में नौकरी करने लगे या कर ली, ठीक है। तथा घर पर ही संस्कृत, मराठी, बंगला, अंग्रेजी और हिंदी भाषाओं का अध्ययन किया। सिंपल आपको लिखना है द्विवेदी जी की घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, जिसके कारण इन्होंने स्कूली शिक्षा समाप्त कर दी और रेलवे में नौकरी करने लगे। फिर क्या किया इन्होंने, घर पर ही पढ़ाई की, घर पर ही रहकर पढ़ाई करने लगे, घर पर ही संस्कृत, मराठी, बंगला और अंग्रेजी, हिंदी भाषाओं का अध्ययन किया, मतलब घर पर ही रहकर इन्होंने अध्ययन किया। फिर सन 1903 ईस्वी, सन 1903 ईस्वी में देखो ये इनकी इंपॉर्टेंट है, ये लाइन आपको लिखनी जरूर है। देखो सन 1903 ईस्वी में द्विवेदी जी ने रेलवे की नौकरी छोड़कर सरस्वती पत्रिका का संपादन प्रारंभ किया। ये क्वेश्चन भी ऑब्जेक्टिव पूछ लिया जाता है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब प्रारंभ किया था, सन 1903 में। देख लो सन 1903 ईस्वी में द्विवेदी जी ने रेलवे की नौकरी छोड़कर सरस्वती पत्रिका का संपादन प्रारंभ किया और हिंदी भाषा की सेवा के लिए अपना शेष जीवन अर्पित कर दिया, ठीक है। हिंदी भाषा की सेवा के लिए अपना शेष जीवन अर्पित कर दिया। और फिर हिंदी सेवाओं से प्रभावित होकर इनको काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने आचार्य की उपाधि, जो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी है ना इनका नाम, तो ये इनका नाम महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य की उपाधि ने दी गई। देखो इनकी हिंदी सेवा, जो हिंदी की मतलब रचनाएं करते थे, इससे प्रसन्न होकर ये जो काशी नागरी प्रचारिणी सभा है इन्होंने इनको आचार्य की उपाधि से सम्मानित किया। और फिर लिख देना इनका निधन सन 1938 ईस्वी को हुआ था। अभी नीचे साहित्य में स्थान भी बताएंगे इनका, तो पहले जीवन परिचय समझ लो फिर से एक बार। सबसे पहले क्या लिखा, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 ईस्वी में रायबरेली जिले के दौलतपुर ग्राम में हुआ था। इनके पिता पंडित राम सहाय द्विवेदी क्या थे, ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में साधारण से एक सिपाही थे। फिर लिखा गया द्विवेदी जी के घर की आर्थिक स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं थी, जिस कारण इन्हें स्कूली शिक्षा समाप्त करनी पड़ी या छोड़नी पड़ी और ये रेलवे में नौकरी करने लगे। और फिर क्या किया, घर पर ही ये क्या करते थे, संस्कृत, मराठी, बंगला और अंग्रेजी और हिंदी भाषाओं का इन्होंने अध्ययन किया। मतलब आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, जिसके कारण इन्हें स्कूली पढ़ाई छोड़नी पड़ी और घर पर ही रहकर पढ़ाई की। किन किन भाषाओं की, संस्कृत, मराठी, बंगला, अंग्रेजी, हिंदी, ठीक है।
फिर लिखा गया सन 1903 ईस्वी में द्विवेदी जी ने रेलवे की नौकरी छोड़कर सरस्वती पत्रिका का संपादन प्रारंभ कर दिया, ठीक है, सरस्वती पत्रिका का संपादन प्रारंभ कर दिया और हिंदी भाषा की सेवा के लिए अपना शेष जीवन समर्पित कर दिया, ठीक है। और जब हिंदी भाषा की सेवा के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया, बहुत अच्छे से मतलब रचनाएं करते थे, तो इस कारण क्या हुआ, इनको इनकी हिंदी सेवाओं से प्रभावित होकर इनको काशी नागरी प्रचारिणी सभा, ठीक है, इसको ब्लैक पेन से लिख लेना, काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने आचार्य की उपाधि से सम्मानित किया। जो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी नाम है, आचार्य की उपाधि से सम्मानित किया। और फिर लिख देना इनका निधन सन 1938 ईस्वी को हुआ था। तो एकदम आसानी से आप लिख सकते हो। आप थोड़ा सा इनका साहित्य में स्थान देख लो, ठीक है, इनका साहित्य में क्या स्थान था। तो द्विवेदी जी, जो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं, हिंदी गद्य के उन निर्माताओं में से हैं जिनकी प्रेरणा और प्रयत्नों से हिंदी भाषा को संबल प्राप्त हुआ है, ठीक है, या संबल प्राप्त हुआ है, या आप कह सकते हो, ठीक है, या आप कह सकते हो हिंदी भाषा पर एक प्रभाव खास इन्होंने डाला, ठीक है, अपनी सेवाओं से। तो सिंपल लिखा, द्विवेदी जी हिंदी गद्य के उन निर्माताओं में से हैं जिनकी प्रेरणा और प्रयत्नों से हिंदी भाषा को संबल प्राप्त हुआ है। इन्होंने और इनकी सरस्वती पत्रिका, जो सरस्वती पत्रिका का संपादन करते थे ना, इस कारण इनकी सरस्वती ने अपने युग के साहित्यकारों का मार्गदर्शन कर अपनी प्रतिभा से पूरे युग को प्रभावित किया है, ठीक है। तो ये साहित्य में इनका स्थान है। सिंपल, द्विवेदी जी हिंदी गद्य के उन निर्माताओं में से हैं जिनकी प्रेरणा और प्रयत्नों से हिंदी भाषा को संबल प्राप्त हुआ है। इन्होंने और इनकी सरस्वती ने अपने युग के साहित्यकारों का मार्गदर्शन कर अपनी प्रतिभा से पूरे युग को प्रभावित किया है। तो सिंपल आप ये लिख सकते हो, ठीक है, एकदम आसानी से। और रचनाएं आपको ये ऊपर बताई दी थी मेन मेन, ठीक है। तो ये है भैया आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का आपका जीवन परिचय। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। और एक बार आप लोग प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना, आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, उसमें और भी जीवन परिचय मिल जाएंगे लेखकों और कवियों के, ठीक है। तो प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना।